तो ये हमारा मटर ग्रेवी पनीर की रेसिपी बनके तैयार है, बिल्कुल गर्मा गर्म सर्व के लिए। इस रेसिपी के लिए हमने लगभग 200 ग्राम के आसपास मटर लिए हैं और दो मीडियम साइज़ के टमाटर, दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। उसे इन सारे को हम इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे एक साथ। तो ये देखिए हमारा फाइनली इस प्रकार से हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो हम एक फ्राई पैन लेंगे, आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। उसमें तेल डालेंगे और पनीर को हम इसे पहले फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो कच्चा पनीर का भी बना सकते हैं ये रेसिपी, लेकिन पसंद अपनी अपनी। तो हमने फ्राई करके इसे बनाया है। तो ये देखिए हमारा सुनहरा हो रहा है पनीर। तो ये देखिए हमारा फाइनली पनीर फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है और यूट्यूब पे शायद पहली बार होगी। तो अब हम उसी तेल में हमने एक छोटी चम्मच जीरा डाला है और उसे अच्छे से जीरा को रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हमने जो ये पेस्ट तैयार किया उसे अब डालेंगे इसमें। तो ये देखिए हमारा पेस्ट जो है और इसे डाल के हम मसाले में इसे लगभग चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो इसी प्रकार से आप अच्छे से मिला के इसे भूनेंगे। तो देखिए हमारा कुछ इस प्रकार से ये तेल को एब्जॉर्ब कर लिया है। तो ये हमारा अच्छे से भुन गया है। तब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। मसाले में हमने हल्दी, धनिया, लाल मिर्च पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। वो भी लगभग एक छोटी चम्मच सारे मसालों को हमने ऐड किया है। और मसाले को भी हम लगभग पाँच से छः मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भुनेंगे। तो ये देखिए, ये अब कढ़ाई छोड़ने लगा है। इसका मतलब है कि ये हमारा मसाला भी अच्छे से भुन गया है और मटर के जो प्योरे हमने बनाया था वो भी भुन गया है। तो अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। पानी हमने जो मिक्सी जार में, पानी जो हमने मिक्सी जार में इसे ग्राइंड किया था उसी का पानी है।
मिक्सी जार को ही हमने अच्छे से खंगाल के इसमें डाल दिया है। तो ये देखिए हमारा कुछ इस प्रकार से ग्रेवी बना, लेकिन थोड़ी सी हम पानी इसमें और ऐड करेंगे। आपको ग्रेवी जैसी रखनी हो आप अपने हिसाब से इसे रखें। तो ये देखिए हमने अभी तक नमक ऐड नहीं किया था इसमें, तो अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए अब इसमें हमने हरी धनिया काट के इसमें डाला है। आप चाहे तो इसे ग्राइंड करने के समय भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारा इसमें बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें फ्राई किया हुआ पनीर डालेंगे। पनीर भी आप अपने हिसाब से इसमें और ज़्यादा मात्रा भी कर सकते हैं पनीर की। तो ये देखिए कितना अच्छा इसका ग्रेवी बन के तैयार हुआ है। आपको ग्रेवी देख के ही अंदाज़ा हो गया होगा। तो अब हम इसमें गरम मसाला ऐड कर लेंगे। ये देखिए हमारा इसमें अच्छे से बॉयल आ चुका है। तो गरम मसाला लास्ट में हम डाल के, गरम मसाला हमने आधी चम्मच डाला है, डाल के इसे अच्छे से मिला देंगे। तो ये हमारा देखिए फाइनली मटर, हरे मटर पनीर की ये ग्रेवी बन के तैयार है। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया इसका ग्रेवी है। आपको ग्रेवी से अंदाज़ा लग गया होगा कि ये हरे मटर की ग्रेवी इतनी अच्छी बनी है। तो ये फाइनली हमारा मटर ग्रेवी पनीर की रेसिपी बनके तैयार है।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।